Diabetes के पेशेंट्स के लिए यूएस से अच्छी खबर है। दरअसल फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन ने diabetes की इम्यूनोथेरेपी दवा को मंजूरी दे दी है। दुनिया भर में diabetes बीमारी के मामले हर साल बढ़ रहे हैं। इसमें type 1 diabetes भी तेजी से पांव पसार रहा है, लेकिन अब इस बीमारी के पेशेंट्स के लिए एक खुशखबरी आ गई है। दरअसल US food and drug administration यानी एफडीए ने ड्रग रेगुलेटर्स को type 1 diabetes को बढ़ने से रोकने के लिए एक गेम चेंजिंग इम्यूनोथेरेपी दवा को मंजूरी दे दी है। एक्सपर्ट्स का कहना है कि टेबलिज्म ड्रग इस बीमारी के इलाज में एक माइलस्टोन साबित होगा। आपको बता दें कि दुनिया भर में लगभग 8.7 मिलियन लोगों को type 1 diabetes है। यूके में 400,000 लोग इस बीमारी से जूझ रहे हैं, जिनमें से 29,000 से ज़्यादा बच्चे शामिल हैं।
We've never had any treatment to do that, uh, despite testing many, many different things that have all not worked. On average, the, the delay of development of type 1 was 2 years, but there were those that went longer than that. And as we get more and more data, this may prevent the development even longer than 2 years, which is really exciting.